दोस्तों, आज Drdo की तरफ से एक खुलासा ऐसा किया गया है जिसको सुनने के बाद आपको भी पता चल जाएगा कि जब भारत अपनी मिसाइलों के परीक्षण करता है तो क्यों चाइना अपने जासूसी जहाजों को भारत की मिसाइल की जासूसी करने के लिए भेजता है। आप सब ये बात जानते हो कि पिछले दो से तीन सालों से जब भी Drdo की तरफ से अपनी किसी भी मिसाइल का परीक्षण करने के लिए नोटेम जारी किया जाता है तो चाइना तुरंत ही हिंद महासागर में अपने जासूसी जहाजों को लेकर पहुंच जाता है। इसी बात को लेकर Drdo से सवाल किया गया कि पिछले दो से तीन सालों से चाइना हमारी मिसाइलों की जासूसी करने के लिए अपने जहाजों को क्यों भेजता है, जबकि भारत की तरफ से कभी भी चाइना की किसी भी मिसाइल की जासूसी करने की कोशिश नहीं की जाती है। इस बात को लेकर Drdo के कुछ ऑफिसर्स की तरफ से बताया गया है कि पहले चाइना भारत को एक मजाक सोचता था और चाइना को ये लगता था कि भारत कभी भी चाहकर भी अपने लिए एडवांस से एडवांस मिसाइलों को खुद डेवलप नहीं कर पाएगा, भारत केवल अग्नि टू और अग्नि थ्री तक ही अटका रह जाएगा। और चाइना को ऐसा लगता है कि चाइना काफी आसानी से भारत की अग्नि टू और अग्नि थ्री मिसाइल को काउंटर कर सकता है। लेकिन जब से भारत ने अग्नि प्राइम और अग्नि five M I R V technology से लैस मिसाइल का परीक्षण किया है, तभी से ही चाइना की चिंताएं बहुत ही ज्यादा बढ़ चुकी हैं। इसीलिए ही चाइना भारत की मिसाइलों की जासूसी करने के लिए हिंद महासागर में अपने जासूसी जहाजों को भेजता रहता है, ताकि ये पता किया जा सके कि भारत की तरफ से जिस मिसाइल का परीक्षण किया गया है वो मिसाइल कितनी दमदार मिसाइल है और वो मिसाइल चाइना के अंदर किस लेवल तक की तबाही मचा सकती है। साथ में Drdo की तरफ से ये भी बताया गया है कि जिस समय हम अपनी मिसाइलों को लॉन्च करते हैं तो हमारी मिसाइल का जो पाथ यानी कि रास्ता होता है वो और मिसाइलों से बहुत ही ज्यादा अलग होता है और हमारी तरफ से अपनी मिसाइलों का पाथ इसलिए भी बिल्कुल डिफरेंट रखा जाता है ताकि दुश्मन देश चाहकर भी हमारी मिसाइल को अपने डिफेंस सिस्टम की मदद से इंटरसेप्ट ना कर पाए। इसीलिए ही चाइना भारत की मिसाइलों की जासूसी करने के लिए लगातार हिंद महासागर में अपने जासूसी जहाजों को भेजता रहता है, जिससे अब ये बात तो पूरी तरीके से साफ हो चुकी है कि इस समय चाइना भारत को बिल्कुल भी हल्के में नहीं ले रहा है और कहीं ना कहीं चाइना के अंदर भारतीय मिसाइलों का लगातार खौफ बढ़ता जा रहा है। और जैसे जैसे भारत की तरफ से अपनी और ज्यादा घातक मिसाइलों के परीक्षण किए जाएंगे, चाइना अपनी हरकतों से बाज तो आएगा नहीं। चाइना लगातार ऐसे ही हिंद महासागर में भारतीय मिसाइलों की जासूसी करने के लिए ऐसे ही अपने जासूसी जहाजों को भेजता रहेगा, जिससे कहीं ना कहीं चाइना अपने अंदर खुद ही खौफ को बैठा रहा है।